नमस्कार मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से हम नाफेड के बिहाफ पे एमएसटीसी द्वारा कराई जा रही ई रकम कमोडिटी ई ऑक्शंस के लाइव फ्लोर पे बिडिंग की प्रक्रिया को समझेंगे। सबसे पहले आपको हमारी वेबसाइट www.mstcecommerce.com को इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउज़र में खोलना है, जिसका लैंडिंग पेज आपको कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। उसके पश्चात आपको ई रकम ई राष्ट्रीय किसान एग्री मंडी वाले लिंक पे क्लिक करना है, जिसके पश्चात सिस्टम आपको लॉगिन विंडो पे ले जाएगा। यहाँ पर आपको अपना बाय रजिस्ट्रेशन के दौरान बनाया हुआ यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है एंड एज अ बिडर आपको सिस्टम में लॉगिन करना है। लॉगिन करने पे आपको आपका बायर मेन्यू दिखाई देगा, जिसमें ऑप्शंस की जानकारी, प्रीबिड जमा करने के लिए लिंक, प्रीबिड रिफंड करने के लिए लिंक, ईएमडी लेजर चेक करने का link, auction lot status, NAFED approval आदि लिंक आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। सबसे पहले आपको क्लिक फॉर ऑप्शंस में जाके <clears throat> all seller and all category select करके आप लाइव एंड फोर्थकमिंग ऑक्शंस देख सकते हैं। लाइव ऑक्शन जो कि उस समय पर चालू ऑक्शंस हैं, जबकि फोर्थकमिंग ऑक्शन जो कि आगामी समय में, मतलब अगले दो तीन दिन में, हफ्ते भर में आने वाले हैं। जैसे आप फोर्थकमिंग ऑक्शन देखेंगे, यहाँ पे आपको तीन ऑक्शन दिखा रहा है जो कि 20 और 30 दिसंबर में होने वाले हैं। अगर किसी एक ऑक्शन का आप कैटलॉग देखेंगे तो इसमें आपको ऑक्शन की डिटेल, लॉट्स की डिटेल, टर्म्स कंडीशन एवं कॉन्ट्रैक्ट नोट का लिंक दिया हुआ है। आप इस लिंक पे अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सभी कमोडिटीज के कॉन्ट्रैक्ट नोट जैसे सरसों, धनिया, चना, मूंगफली, उड़द, इन सभी के कॉन्ट्रैक्ट नोट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। कॉन्ट्रैक्ट नोट में ऑक्शन को गवर्न करने वाले सभी नियम, शर्तें, लेन देन की प्रक्रिया, लेन देन के लिए बैंक डिटेल एवं ऑक्शन के सभी टर्म्स एंड कंडीशन दिए होते हैं। अतः आप सभी से अनुरोध है कि कृपया कॉन्ट्रैक्ट नोट को बहुत सावधानी के साथ में अच्छे से पढ़ लें, जिससे आपको ऑक्शन की प्रक्रिया को समझने में आसानी होगी। इसके पश्चात ये हमने फोर्थ कमिंग ऑक्शन देखे। अगर आप यहाँ से बैक करेंगे तो आप जो आपको बिडिंग करनी है वो आपको लाइव फ्लोर पे करनी है। लाइव फ्लोर पे अगर आप जाएंगे व्यू लाइव ऑक्शन में, यहाँ पे आपको उस समय पे चालू जो भी ऑक्शन है वो आपको दिखा देगा। जैसे कि आप ये ऑक्शन देखेंगे, ये नाफेड जयपुर के बिहाफ पे धनिया का ऑक्शन यहाँ पे चल रहा है। तो इस ऑक्शन में आपको ऑक्शन की जानकारी, समय, लॉट की जा, जानकारी, लॉट का description, starting price, current price, इस तरीके से आपको ये सारी जानकारी दे देगा, जिस जो आपके लिए बिड करते वक्त उपयोगी होगी। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे इनपुट के लिए दो ब्लैंक टैब्स आपको दिए हुए हैं, जहाँ पे बुकिंग क्वांटिटी मतलब जितना क्वांटिटी आप बुक करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। साथ ही में बुकिंग प्राइस, जितने प्राइस पे आप उस क्वांटिटी को बुक करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। साथ ही में आप अगर यहाँ पे टॉप मोस्ट राइट कॉर्नर में देखेंगे तो यहाँ पे एमपीक्यू लेफ्ट आपको दिया हुआ है। MPQ is maximum permissible quantity. यहाँ पे आपने ईएमडी जितना जमा कराया था, जो आपने मार्जिन मनी जमा कराया था, वो अमाउंट आपको यहाँ पे दिखा देगा और जैसे जैसे सिस्टम की तरफ से आपको माल एलोकेट होता जाएगा आपका मार्जिन घटता जाएगा। अतः आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि हर समय पर आपके पास जो भी एमपीक्यू रिक्वायरमेंट है उतना अमाउंट आपके पास सिस्टम में होना चाहिए। एक बार आपने यहाँ पे जैसे मान लीजिए अभी हम डाल देते हैं क्वांटिटी, आपने डाला मान लीजिए हजार टन। ये आपको ध्यान देना होगा कि ऑक्शन टन में हो रहा है, क्विंटल में हो रहा है, यूनिट ऑफ मेजरमेंट क्या है। यहाँ पे आप देखेंगे करंट प्राइस क्विंटल में दिया हुआ है, तो यहाँ पे मान लीजिए मुझे हजार क्विंटल बुक करना है और प्राइस मान लीजिए मुझे एक डालना है सात हजार। यहाँ पे मुझे बिड नहीं करने देगा क्योंकि यहाँ पर मेरे पास में एमपीक्यू नहीं है, लेकिन आप यहाँ पे डालेंगे, मान लीजिए आप सात हजार पैसा डालते हैं तो यहाँ पे आपको सिस्टम एलोकेटेड क्वांटिटी दिखा देगा। अगर इस केस में किसी ने आपके ऊपर, आपके प्राइस के ऊपर बिड किया है तो आपको वो क्वांटिटी फिर से डी एलोकेट हो जाएगी और अगर आप अपनी बिड बढ़ा के वापस से हाईएस्ट प्राइस पे ले जाते हैं तो आपको फिर से क्वांटिटी एलोकेट हो जाएगी। इस प्रकार ये ऑक्शन की विधि रहेगी। नाफेड के केस में 30 मिनट का एक ऑक्शन होता है, जिसके बाद 5-5 मिनट के तीन एक्सटेंशंस होते हैं। ये एक्सटेंशंस अगर ऑक्शन के दौरान या एक्सटेंशन के दौरान आखिरी तीन मिनट में कोई बिड आता है तब प्रभावी होते हैं। मतलब अगर ऑक्शन में लास्ट के तीन मिनट में कोई बिड आया तो अगला एक्सटेंशन होगा, और अगर एक्सटेंशन के लास्ट के तीन मिनट में कोई बिड आया तो उसके बाद वाला एक्सटेंशन होगा। इस प्रकार 30 मिनट का ऑक्शन, 15 मिनट के तीन एक्सटेंशन अंतराल और उसके पश्चात इन 45 मिनट के बाद एच वन प्राइस मैचिंग का राउंड होता है, जिसमें ऑक्शन का हाईएस्ट प्राइस जो भी एच वन प्राइस है उस पर आपको सिस्टम प्राइस मैच कराने का ऑप्शन देता है, जिसमें आप अपना कंसेंट यस या नो में दे सकते हैं। अगर आप अपना कंसेंट यस में देते हैं, इसका मतलब होगा कि जो ऑक्शन का हाईएस्ट प्राइस है उसमें ऑक्शन के दौरान आपके द्वारा जो बिड की गई क्वांटिटी है उस प्राइस पे आप वो क्वांटिटी लेना चाहते हैं और सिस्टम आपको वो क्वांटिटी अगर वो अवेलेबल है तो एलोकेट कर देगा। तो इस प्रकार यह आपका ऑक्शन का पूरा प्रोसेस हुआ। इसके बाद अगर आप बैक जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ और लिंक दिए गए हैं। जैसे आपने अगर ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर लिया है, उसके बाद आप जानना चाहते हैं कि सिस्टम में आपको क्या एलोकेट हुआ है, तो ऑक्शन लॉट स्टेटस में आप देख सकते हैं। ऑक्शन लॉट स्टेटस में उस दिन आपको किस प्राइस पे कितनी क्वांटिटी एलोकेट हुई है सिस्टम आपको दिखा देगा। एंड ऑक्शन होने से नाफेड के अप्रूवल आने तक आपकी जो अप्रूवल स्थिति है वो पेंडिंग में दिखाएगा तथा अंत में वह क्वांटिटी आपको या तो एक्सेप्टेड या रिजेक्टेड जो भी नाफेड का अप्रूवल होगा वो दिखा देगा। इस प्रकार आप ये जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आज जो आपने बिडिंग की थी वो आपकी सक्सेसफुल रही या नहीं रही, और रही तो किस प्राइस पे रही। अगर आपने ऑक्शन में बिड किया है या बिड नहीं भी किया है तो यहाँ पे एक और लिंक दिया हुआ है, दिया हुआ है नाफेड अप्रूवल्स करके। अगर आप नाफेड अप्रूवल्स पे क्लिक करेंगे तो पिछले दो दिन में नाफेड के द्वारा जो भी सेल हुई है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जैसे अभी हम दो डेट्स ले रहे हैं, सत्रह दिसंबर एवं उन्नीस दिसंबर। इसके बीच की जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं कि नाफेड द्वारा पैन इंडिया भारत के विभिन्न राज्यों में एमएसटीसी के पोर्टल से क्या क्वांटिटीज बेची गई हैं, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इस प्रकार यह रिपोर्ट भी आप प्राप्त कर सकते हैं। एंड उसके बाद जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये तीन link, prepaid EMD, EMD request और ईएमडी लेजर, इसके बारे में अपनी पिछली वीडियो में बता चुके हैं। लेकिन ऑक्शन होने के बाद अगर आपके वॉलेट में कोई पैसा बचा हुआ रहता है जिसको आप रिफंड करना चाहते हैं तो ईएमडी रिफंड रिक्वेस्ट जनरेट करके आप वो पैसा रिफंड कर सकते हैं। इसका टाइम आप जैसा देख रहे हैं, ये टाइम आपके लिए अवेलेबल रहता है केवल सात बजे से लेके दिन में एक बजे तक। इस बीच में अगर आप अपना पैसा रिफंड करना चाहते हैं तो इस प्रकार से आप वो पैसा भी रिफंड कर सकते हैं। किसी भी केस में किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे pan India helpline number zero double three double two nine zero one double zero four पे कॉल करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मैं हेल्पलाइन नंबर एक बार फिर दोहरा दूं, zero double three double two nine zero one double zero four. आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से आपको ऑक्शन की प्रक्रिया समझने में आसानी हुई होगी। धन्यवाद।